आगामी लोग सबाचनाओ में भाजपा को हराने के लिए विपक्ष की लगभग सभी पार्टियां एक जूट होने की कोशिश कर रही हैं जबकि भाजपा किनेगा 37% वोटो पर तिकी हुई है अगर भाजपा ने उन 37% वोटो को पा लिया तो बिजेपी की नया हो जाएगी पार और कहीं विपक्ष ने उनमें सेंध लगा दिया तो लोग सबाचनाओ परिनाम की तस्वीर निश्चित ही बदल जाएगी इस विडियो के जरीए हम आपको बताएंगे 37% का गड़ित क्या है बस आप बने रहे हमारे विडियो के साथ और देखते रहे सहारा समय डिजिटल 2019 के लोग सबाचनाओं में अकेले भारती जंता पार्टी ने तकरीबन 37% वोट हासल किया था देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी कॉंग्रिस को लगभग 20% वोटें मिली थी यानि भाजपा को कॉंग्रिस से लगभग 17 या 18% जादा वोटें मिली थी हलाकि भाजपा अकेले दम पर चुनाओं नहीं लड़ी थी उनका भी NDA के नाम से संगठन है वो अलग बात है कि आज मोदी का कत इतना बढ़ गया है कि वो NDA कहीं कोने में दब कर रह गया है हलाकि NDA में भी तमाम दल शामिल हैं ऐसे में 2024 के लोकसफा चनाओं में कॉंग्रिस बगैर मर्जबूत गडबंधन के भाजपा से मुकाबला तो कर सकती है लेकिन जीतने की कलपना शायद ना कर पाए आज भाजपा देश की ही नहीं बलके विश्व की सबसे बड़ी राजनतिक पार्टी बन चुकी है कदान मंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में उनके पास एक ऐसा चेहरा है जो अपने बलबूते ही किसी चनाओ को पलटने का दम रखते हैं निश्चित तोर पर मोदी ने अपनी एक ऐसी इमेज त्यार कर ली है जिस इमेज के आस पास जाने की शमता फिलहाल किसी भी विपक्षी नेता के पास नहीं है बात करें 2019 लोगसभा जनाओ की तो उसमें बिजेपी को 303 सीटे मिली थी जबकि भाजपा नेतर दोवाले एंडिये गड़ बंदन को 343 सीटे मिली थी भाजपाने अकेले ही 37.3-6 प्रतिशत वोटे हासिल की थी जब कि NDA गटबंदन को 45 प्रतिशत वोटे मिली थी उधर कॉंग्रेस नेतरत वाले UPA गटबंदन ने लगबग 26 प्रतिशत वोटे हासिल की थी इसी तरह NDA ने UPA से थोड़े कम वोटे प्राप्त करने में सफलता पाई थी ऐसे में मोदी की वज़र से आज भी भाजपा की स्थिती कमों बेश सबसे बहतर है और निर्विवाद रूप से मोदी सबसे बड़े चहरे हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि 2024 का लोगसवर चुनाओ सर्फ मोदी के नाम पर ही जीता जा सके क्योंकि इसके पहले के जो भी चुनाओ हुए हैं चाहे वो 2014 का हो या फिर 2019 का उस समय विपक्ष शायद उतना मजबूत नहीं था मजबूत तो इस बार भी उतना नहीं है लेकिन राहुल गांदी ने भारत जोड़ो यातरा के बाद अपनी छवी में अच्छा खासा सुधार कर लिया है और विपक्ष भी इस बार एक जूट होने के लिए कम अरकस चुका है ऐसे में बिजेपी के सामने सबसे बड़ी चुनौती अपने लगभग 37% वोटों को बचायर रखने की होगी जबकि विपक्ष को 2019 में मिले अपने 26% वोटों में इजाफा करने की बेचैनी होगी विपक्ष अगर अपनी एक जूटता को लेकर गंभीर है तो भाजपा भी अपने बनाई हुई रणीती के तहट उस वोट प्रतीशत को बरकरार रखने की पूरी कोशिश करेगी जो उसने 2019 में हासिल की थी हलाकि कुछ दिनों पहले RSS के मुखपत्र कहे जाने वाले और्गनाईजर के मैगजीन ने अपने संपादे किये में जब ये लिखा था कि अब सिर्फ मोदी और हिंदुत्व के नाम पर चुनाव नहीं जीता जा सकता है उस लेक के बाद ऐसा लगता है कि भारती जनता पार्टी ने कुछ सबक सीख लिया है इसलिए उन्होंने अभी से बूत लेवल की मीटिंग करनी शुरू कर दी है भाजपा की कोशिश है कि अपने बूत को इतना मजबूत कर दिये जाए ताकि 2024 के लोकसभा चुनाव में जमीनी स्तर पर जुड़ा जा सके हलाकि भाजपा वैसे भी हर चुनाव में कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करती है इस बार शायद बूत को लेकर इसी लेज ज्यादा मेहनत कर रही है फिलाल भाजपा भी अच्छी तरह समझ रही है कि इस बार लड़ाई इतनी आसान नहीं है अब निर्भर करता है कि विपक्ष कितना मजबूत होकर चुनाव लड़ता है ऐसी ही देश दुनिया के तमाम अबडेट्स के लिए देखते रहें समयट डिजिटल विडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले